hii friends आज हम आपके साथ शेयर करेंगे पनीर से बना हुआ बहुत ही लाजवाब रेसिपी, जिसे आप बहुत कम समय में झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। सुबह की जल्दबाजी में जब भी कुछ समझ में ना आए तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं। खाने में बहुत स्वादिष्ट है और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए देर किस बात की, आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम सब्जियों को बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे पैन में हमने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे दो टमाटर, साथ ही इसमें डालेंगे दो प्याज। तो यहाँ पे सब्जियों में हमने बीच से कट लगा दिया है ताकि टमाटर से छिलके निकालने में आसानी हो। साथ ही इसमें डालेंगे लहसुन की कलियाँ। अब यहाँ पे डालेंगे हाफ़ इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। तो चलिए अब गैस को ऑन कर देते हैं और इसे कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेते हैं। इस सब्ज़ी को बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप बहुत कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुका है और सब्ज़ी अभी अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं और सब्जियों को अच्छे से ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिया है ग्राइंडिंग जार, जो सब्ज़ियाँ हमने बॉईल किया है। अब सब्जियों को इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने टमाटर से छिलके भी निकाल लिए हैं। तो चलिए सब्जियों को डाल देंगे इसमें। साथ ही इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच काली मिर्च डालेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे थोड़े से काजू। तो चलिए अब इसमें ढक्कन लगा के और इसे ग्राइंड करके इसका फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मसाले तैयार हो गए हैं। ये देखिए, हमने बिल्कुल मसालों को फाइन पेस्ट बना लिया है। बिल्कुल बारीक महीन इसी तरीके से पीस कर तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक मीडियम साइज़ हरी मिर्च डालेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे एक मीडियम साइज़ बारीक महीन कटा हुआ शिमला मिर्च। तो यहाँ पे सब्जियों को इसमें थोड़ा सा क्रंची होने तक भून लेंगे। अब इसी के साथ इसमें डालेंगे थोड़े से मखाना। तो यहाँ पे हमने मखाने की कोई क्वांटिटी नहीं लिया है। तो चलिए मखानों को इसमें अच्छे से भून लेंगे दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे मखाने को थोड़े से भून लिया है। तो अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे पनीर। तो यहाँ पे हमने लिया है सौ ग्राम पनीर, डाल देंगे इसमें। और पनीर को भी इसमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। इस सब्जी को आप बहुत कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये सब्जी खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए पनीर को यहाँ पे हमने अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ ये मसाले।
तो मसालों को इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो मसालों को मिलाने के बाद अब इसमें हम कुछ और मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे लिया है एक छोटी चम्मच गरम मसाला। अब यहाँ पर डालेंगे एक छोटी चम्मच सब्जी मसाला, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। साथ ही इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। थोड़े से हल्दी पाउडर डालेंगे, यहाँ पे हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना है। तो चलिए मसालों को इसमें अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे मसालों को हमने दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। तो चलिए अब इसे कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेते हैं। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुका है और यहाँ पे सब्जी बनके तैयार हो गई है। तो यहाँ पे लिया है कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। तो चलिए कस्तूरी मेथी को अच्छे से मिला लेते हैं इसमें। सुपर टेस्टी लाजवाब सब्जी बनके तैयार हो गई है, वो भी बहुत कम समय में बनने वाली सब्जी। इसे आप सुबह के जल्दबाजी में झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं बिना कोई झंझट के, और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट है। इसे आप एक बार जरूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं एक फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।